आकाशगंगा के हृदय में बसे दिव्य शहर शिवलोक में हिंदू ब्रह्मांड के साथ सामंजस्य में रहते थे। लेकिन महाकाल के अंधेरे ग्रह से कालनेमी की राक्षसी शक्तियों ने संतुलन को बिगाड़ने की कोशिश की। अपने उन्नत अंतरिक्ष यान और रोबोट सेनाओं के साथ उन्होंने शिवलोक पर क्रूर हमला किया। निडर योद्धा ऋषि श्री रघु के नेतृत्व में हिंदुओं ने आत्मज्ञान की शक्ति का उपयोग किया, जो उनकी आत्माओं के भीतर गूंजने वाली दिव्य ऊर्जा थी। इस प्राचीन ज्ञान के साथ उन्होंने राक्षसों का सामना करने और अपने प्यारे शहर में शांति बहाल करने के लिए तैयार किया, एक जवाबी हमला किया जो आकाशगंगा की नींव को हिला देगा। शिवलोक के आसमान में युद्ध छिड़ गया। हिंदू योद्धा कालनेमी की अंधकारमयी शक्तियों से भिड़ गए। श्री रघु और उनके साथियों ने वीरतापूर्वक युद्ध किया। उनके आत्मज्ञान शक्तिशाली हथियारों ने राक्षसी कवच को चीर दिया। जैसे ही ज्वार हिंदुओं के पक्ष में हुआ, भगवान विष्णु युद्ध के मैदान में उतरे। उनका दिव्य रूप दिव्य ऊर्जा बिखेर रहा था। अपने हाथ के एक झटके से उन्होंने राक्षसी सेना को खदेड़ दिया, उन्हें वापस महाकाल के पास भेज दिया। हिंदुओं ने खुशी मनाई, उनका शहर बच गया। विष्णु के सुरक्षा कवच ने शिवलोक को घेर लिया, जिससे शांति और समृद्धि सुनिश्चित हुई। हिंदुओं ने अपनी जीत का सम्मान किया, ये जानते हुए कि उनके विश्वास और साहस ने उनके घर और ब्रह्मांड को अंधकार से बचा लिया है। भगवान विष्णु की सतर्क निगाहें ब्रह्मांड पर छाई रहीं। उन्हें छायाओं से आने वाले खतरों का एहसास था। उनकी शाश्वत सतर्कता ने ब्रह्मांड के संतुलन को सुनिश्चित किया, जो निर्दोषों की रक्षा करने और बुराई के पुनरुत्थान को हराने के लिए हमेशा तैयार रहते थे।